तो भाई लोग, Tejas Movie आई है theatres में, मैंने देख ली है, जहां मेरे अलावा बस खाली कुर्सियां ही थी। एनीवेज, अपना काम है मूवी देखना, चाहे वो theatre खाली हो या हाउसफुल। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार-बार होगी। Kangana Ranaut स्टारर Tejas, स्टोरी है Tejas गिल नाम के एक फीमेल फाइटर पायलट की, जिसके पास है एक मिशन, देश को टेररिज्म से बचाना है। और ऐसा टॉपिक आपको हर Deshabhakti वाले मूवी में मिल ही जाएगा। टेररिज्म, पाकिस्तान में घुसना, टेरर अटैक को रोकना वगैरह वगैरह। जिसके बीच में स्टार्टिंग में Tejas की ब्रेवरी शोकेस करने के लिए एंड कैरेक्टर सेटअप करने के लिए मूवी के एकदम स्टार्टिंग में ही एक छोटा सा रेस्क्यू मिशन भी दिखाया जाता है, जिससे you can setup your mind के आगे मूवी में ये Tejas गिल रूल्स रेगुलेशन को ना मानने वाली बट बहादुर फाइटर बनकर सामने आने वाली है। लेकिन तभी आपके सामने रखी जाती है एक लव स्टोरी जो प्लॉट को भटकाने का काम आसानी से कर देती है। बट उसी लव स्टोरी को एज बैकबोन यूज करते हुए स्टोरी को आगे भी बढ़ाया जाता है, जिसके साथ साथ Tejas गिल का एक भयानक बैकग्राउंड भी दिखाया जाता है। बट जो मूवी का मेन मिशन है, जिसके लिए ये मूवी बनाई गई है, जो इस मूवी का मेन मुद्दा है, उसे डायरेक्ट सेकंड हाफ में दिखाया जाता है, जिससे आपको लगेगा कि जो फर्स्ट हाफ है उसे स्ट्रेच किया जा रहा है। हालांकि देखा जाए तो मूवी का रन टाइम बस एक घंटा अट्ठावन मिनट का ही है, यानी दो घंटे से भी थोड़ा कम, जो स्क्रीन प्ले के हिसाब से काफी अच्छा टाइम स्पॉट है। बट स्टिल फिल्म के एडिटिंग में और भी कट्स लगाए जा सकते थे। एंड हाँ, ये तो मैं कहूंगा कि जो भी इस फील्ड से रिलेटेड लोग हैं, आई मीन हमारे देश के गौरव, एयर फाइटर्स, आर्मी या नेवी वाले, उनको ये मूवी जरूर अच्छी लगेगी, क्योंकि ये इमोशनली उनके रेगुलर लाइफ के साथ अटैच्ड होती है। बट मीनवाइल अगर हम सिर्फ और सिर्फ ऑडियंस पर्सपेक्टिव की बात करें तो हो सकता है कि ये फिल्म देखी दिखाई सुनी सुनाई लगे। और हाँ, जब ऋतिक के फाइटर मूवी का टीजर आया था तो सब तरफ ये बज हो गया था कि fighter movie India's first ever aerial action movie होगी, लेकिन Kangana की Tejas Movie ने उस मूवी से ये हक छीन लिया है। हालांकि जहां तक मैंने नोटिस किया, Tejas फिल्म में उतने भी एरियल शॉट्स नहीं है जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। अगर आप इसे इंडिया की first ever aerial action movie बोलकर promote कर रहे हो तो जो एरियल फाइट सीक्वेंसेस है वो इतने कम क्यों है? मतलब अगर रेशो की बात करें ना तो पूरे मूवी में वो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है, यानी कम तो है। ऊपर से बहुत बार सिर्फ और सिर्फ क्लोजअप शॉट्स में ही पूरे एयर फाइट्स के सीन निकाल दिए जाते हैं। बहुत से शॉट्स तो पता लग जाता है कि टोटल वीएफएक्स सीजीआई से ही बनाए गए हैं। एंड वीएफएक्स की बात हो ही रही है तो कुछ जगह अच्छा तो है, लेकिन कुछ जगह नोटिस हो जाए ऐसा वीएफएक्स है। यानी समझ में आ रहा था कि बैक स्टोरी में Kangana के चेहरे पर भी वीएफएक्स किया गया है। एक हेलीकॉप्टर का शॉट है स्टार्टिंग में, वो भी पता लग रहा था। बट एनी how अगर वीएफएक्स सीजीआई वाले शॉट्स को थोड़ा बाजू में रखे और सिर्फ एक्टिंग और स्टोरी पर ही ध्यान दे तो I can say कि ये मूवी वन टाइम वॉचेबल जरूर है। कोई वल्गर या गाली गलोच वाला सीन नहीं है, सो फैमिली फ्रेंडली भी है। बीच में एक दो गाने हैं और पंप्ड हो जाए ऐसा बैकग्राउंड म्यूजिक भी है, जो इस मूवी के Patriotic थीम को थोड़ा और ऊपर उठा देता है। फाइनली अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो स्टोरी में नयापन ना होने के कारण ये मेरे लिए एक एवरेज मूवी बनकर सामने आई है। सो 2.5 स्टार्स। या तो आप theatre में इसे देख सकते हैं या वेट करो तो बहुत जल्द ये मूवी Z5 पर भी आ जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय। पंछी बहुत आवाज कर रहे क्या? एनीवेज।